बृहदारण्यक उपनिषद, चतुर्थ अध्याय, प्रथम ब्राह्मण, जनक याज्ञवल्क्य संवाद। विदेह जनक आसन पर स्थित था, तभी उसके पास याज्ञवल्क्य जी आए। उनसे जनक ने कहा, याज्ञवल्क्य जी, कैसे पधारे? पशुओं की इच्छा से अथवा प्रश्न श्रवण करने के लिए। राजन, मैं दोनों के लिए आया हूँ, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। याज्ञवल्क्य, तुमसे किसी आचार्य ने जो कहा है, वह हम सुने। जनक, मुझसे शिलिन के पुत्र जितवा ने कहा है कि वाक ही ब्रह्म है। याज्ञवल्क्य, जिस प्रकार मातृमान, पितृमान, आचार्यवान कहे, उसी प्रकार उस शिलिन के पुत्र ने वाक ही ब्रह्म है, ऐसा कहा है। क्योंकि न बोलने वाले को क्या लाभ हो सकता है? किंतु क्या उसने उसके आयतन और प्रतिष्ठा भी बतलाए हैं? जनक, मुझे नहीं बतलाए। याज्ञवल्क्य, राजन, यह तो एक ही पाद वाला ब्रह्म है। जनक, याज्ञवल्क्य जी, वह मुझे आप बतलाइए। याज्ञवल्क्य, वाक ही उसका आयतन है और आकाश प्रतिष्ठा है। उसकी प्रज्ञा इस प्रकार उपासना करें। जनक, याज्ञवल्क्य जी, प्रज्ञता क्या है? राजन, वाक ही प्रज्ञता है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। हे सम्राट, वाक से ही बंधु का ज्ञान होता है और राजन, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इतिहास, पुराण, विद्या, उपनिषद, श्लोक, सूत्र, अनुव्याख्यान, व्याख्यान, ईष्ट, हुत, आशित, भूखे को अन्न खिलाने से होने वाला धर्म, पाइत, प्यासे को पानी पिलाने से होने वाले धर्म, यह लोक, परलोक और समस्त भूत वाक से ही जाने जाते हैं। हे सम्राट, वाक ही परब्रह्म है। इस प्रकार उपासना करने वाले को वाक नहीं त्यागती। संपूर्ण भूत उसको उपहार देते हैं। जो विद्वान इसकी इस प्रकार उपासना करता है, वह देव होकर देवों को प्राप्त होता है। विदेहराज जनक ने कहा, मैं आपको जितने हाथी के समान बैल उत्पन्न हों, ऐसी सहस्त्र गौएँ देता हूँ। उस याज्ञवल्क्य ने कहा, मेरे पिताजी का सिद्धांत था कि शिष्य को उपदेश के द्वारा कृतार्थ किए बिना उसका धन नहीं ले जाना चाहिए।
याज्ञवल्क्य, तुमसे किसी आचार्य ने जो भी कहा है, वह हम सुने। जनक, मुझसे शूल्य के पुत्र उद्दलक ने प्राण ही ब्रह्म है, ऐसा कहा है। याज्ञवल्क्य, जिस प्रकार मातृमान, पितृमान, आचार्यवान कहे, उसी प्रकार उस शूल्य के पुत्र ने प्राण ही ब्रह्म है, ऐसा कहा है। क्योंकि प्राण क्रिया न करने वाले को क्या लाभ हो सकता है? किंतु क्या उसने उसके आयतन और प्रतिष्ठा भी बतलाए हैं? जनक, मुझे नहीं बतलाए। याज्ञवल्क्य, राजन, यह तो एक ही पाद वाला ब्रह्म है। जनक, याज्ञवल्क्य जी, वह मुझे आप बतलाइए। याज्ञवल्क्य, प्राण ही आयतन है, आकाश प्रतिष्ठा है, उसकी प्रिय इस रूप से उपासना करे। जनक, याज्ञवल्क्य जी, प्रियता क्या है? हे सम्राट, प्राण ही प्रियता है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। राजन, प्राण के लिए ही लोग अयाज्य से यजन कराते हैं, प्रतिग्रह न लेने योग्य से प्रतिग्रह लेते हैं तथा जिस दिशा में जाते हैं उसमें ही वध की आशंका करते हैं। हे सम्राट, यह सब प्राण के लिए ही होता है। हे राजन, प्राण ही परम ब्रह्म है। जो विद्वान इसकी इस प्रकार उपासना करता है, उसे प्राण नहीं त्यागता। उसको सब भूत उपहार देते हैं और वह देव होकर देवों को प्राप्त होता है। मैं आपको हाथी के समान हृष्ट पुष्ट बैल उत्पन्न करने वाली एक सहस्त्र गौएँ देता हूँ, ऐसा विदेहराज जनक ने कहा। याज्ञवल्क्य ने कहा, मेरे पिता का विचार था कि शिष्य को उपदेश के द्वारा कृतार्थ किए बिना उसका धन नहीं ले जाना चाहिए। याज्ञवल्क्य, तुमसे किसी आचार्य ने जो भी कहा है वह हम सुने। जनक, मुझसे वार्ष्णेय के पुत्र वरकु ने कहा है कि चक्षु ही ब्रह्म है। याज्ञवल्क्य, जिस प्रकार मातृमान, पितृमान, आचार्यवान कहे, उसी प्रकार उस वार्ष्णेय ने चक्षु ही ब्रह्म है ऐसा कहा है। क्योंकि न देखने वाले को क्या लाभ हो सकता है? किंतु क्या उसने तुम्हें उसके आयतन और प्रतिष्ठा भी बतलाए हैं? जनक, मुझे नहीं बतलाए। याज्ञवल्क्य, हे सम्राट, यह तो एक ही पाद वाला ब्रह्म है। जनक, याज्ञवल्क्य जी, वह मुझे आप बतलाइए।
याज्ञवल्क्य, चक्षु ही आयतन है, आकाश प्रतिष्ठा है, इसकी सत्य इस रूप से उपासना करे। जनक, हे याज्ञवल्क्य, सत्यता क्या है? हे राजन, चक्षु ही सत्यता है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। हे सम्राट, चक्षु से देखने वाले से ही क्या तूने देखा? ऐसा जब कहा जाता है और वह कहता है कि मैंने देखा तो वह सत्य होता है। राजन, चक्षु ही परम ब्रह्म है। जो विद्वान इसकी इस प्रकार उपासना करता है, उसका चक्षु त्याग नहीं करता। सब भूत उसको उपहार देते हैं और वह देव होकर देवों को प्राप्त होता है। मैं आपको हाथी के समान हृष्ट पुष्ट बैल उत्पन्न करने वाली एक सहस्त्र गौएँ देता हूँ। ऐसा विदेहराज जनक ने कहा। उस याज्ञवल्क्य ने कहा, मेरे पिता का विचार था कि शिष्य को उपदेश के द्वारा कृतार्थ किए बिना उसका धन नहीं ले जाना चाहिए। याज्ञवल्क्य, तुमसे किसी आचार्य ने जो भी कहा है वह हम सुने। जनक, मुझसे भारद्वाज गोत्र में उत्पन्न गर्दभी विपीत ने कहा है कि श्रोत ही ब्रह्म है। याज्ञवल्क्य, जिस प्रकार मातृमान, पितृमान, आचार्यवान कहे, उसी प्रकार उस भारद्वाज ने श्रोत ही ब्रह्म है ऐसा कहा है, क्योंकि न सुनने वाले को क्या लाभ हो सकता है। किंतु क्या उसने तुम्हें उसके आयतन और प्रतिष्ठा भी बतलाए हैं? जनक, मुझे नहीं बतलाए। याज्ञवल्क्य, हे सम्राट, यह तो एक ही पाद वाला ब्रह्म है। जनक, हे याज्ञवल्क्य, वह मुझे आप बतलाइए। याज्ञवल्क्य, श्रोत ही आयतन है, आकाश प्रतिष्ठा है, तथा इसकी अनंत इस रूप से उपासना करे। जनक, हे याज्ञवल्क्य, अनंतता क्या है? हे सम्राट, दिशाएँ ही अनंतता हैं, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। इसी से हे सम्राट, कोई भी जिस किसी दिशा को जाता है वह उसका अंत नहीं पाता, क्योंकि दिशाएँ अनंत हैं। और हे सम्राट, दिशाएँ ही स्रोत हैं। स्रोत ही परम ब्रह्म है। जो विद्वान इसकी इस प्रकार उपासना करता है, स्रोत उसका त्याग नहीं करता। सब भूत उसको उपहार देते हैं और वह देव होकर देवों को प्राप्त होता है।
मैं आपको हाथी के समान हृष्ट पुष्ट बैल उत्पन्न करने वाली एक सहस्त्र गौएँ देता हूँ। ऐसा विदेहराज जनक ने कहा। याज्ञवल्क्य ने कहा, मेरे पिता का विचार था कि शिष्य को कृतार्थ किए बिना उसका धन नहीं ले जाना चाहिए। याज्ञवल्क्य, तुमसे किसी आचार्य ने जो भी कहा है, वह हम सुने। जनक, मुझसे जवाला के पुत्र सत्यकाम ने कहा है कि मन ही ब्रह्म है। याज्ञवल्क्य, जैसे मातृमान, पितृमान, आचार्यवान कहे, उसी प्रकार उस ज्वाला के पुत्र ने मन ही ब्रह्म है, ऐसा कहा है। क्योंकि मनोहीन को क्या लाभ हो सकता है? किंतु क्या उसने तुम्हें उसके आयतन और प्रतिष्ठा बतलाए हैं? जनक, मुझे नहीं बतलाए। याज्ञवल्क्य, हे सम्राट, यह तो एक ही पाद वाला ब्रह्म है। जनक, हे याज्ञवल्क्य, वह मुझे आप बतलाइए। याज्ञवल्क्य, मन ही आयतन है, आकाश प्रतिष्ठा है, इसकी आनंद इस रूप से उपासना करे। जनक, याज्ञवल्क्य, आनंदता क्या है? हे सम्राट, मन ही आनंदता है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। हे राजन, मन से ही स्त्री की इच्छा करता है, उसमें अनुरूप पुत्र उत्पन्न होता है, वह आनंद है। हे सम्राट, मन ही परम ब्रह्म है। जो विद्वान इसकी इस प्रकार उपासना करता है, उसे मन नहीं त्यागता। सब भूत उसका अपकार करते हैं, तथा वह देव होकर देवों को प्राप्त होता है। मैं आपको हाथी के समान हृष्ट पुष्ट बैल उत्पन्न करने वाली एक सहस्त्र गौएँ देता हूँ, ऐसा विदेहराज जनक ने कहा। याज्ञवल्क्य ने कहा, मेरे पिता का विचार था कि शिष्य को उपदेश के द्वारा कृतार्थ किए बिना उसका धन नहीं ले जाना चाहिए। याज्ञवल्क्य, तुमसे किसी आचार्य ने जो भी कहा है वह हम सुने। जनक, मुझसे विदग्ध शालक्य ने कहा है कि हृदय ही ब्रह्म है। याज्ञवल्क्य, जिस प्रकार मातृमान, पितृमान, आचार्यवान पुरुष उपदेश करे, उसी प्रकार उस शाकल्य ने हृदय ही ब्रह्म है ऐसा कहा है, क्योंकि हृदयहीन को क्या मिल सकता है? किंतु क्या उसने तुम्हें उसके आयतन और प्रतिष्ठा भी बतलाए हैं? जनक, मुझे नहीं बतलाए। याज्ञवल्क्य, हे सम्राट, यह तो एक पाद वाला ही ब्रह्म है। जनक, याज्ञवल्क्य, वह मुझे आप बतलाइए। याज्ञवल्क्य, हृदय ही आयतन है, आकाश प्रतिष्ठा है तथा इसकी स्थिति इस रूप से उपासना करे।
जनक, याज्ञवल्क्य जी, स्थितता क्या है? हे सम्राट, हृदय ही स्थितता है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। राजन, हृदय ही समस्त भूतों का आयतन है, हृदय ही सब भूतों की प्रतिष्ठा है, और हृदय में ही समस्त भूत प्रतिष्ठित होते हैं। हे सम्राट, हृदय ही परम ब्रह्म है। जो विद्वान इसकी इस प्रकार उपासना करता है, उसका हृदय त्याग नहीं करता। सब भूत उसको उपहार समर्पण करते हैं और वह देव होकर देवों को प्राप्त होता है। विदेह जनक ने कहा, मैं आपको हाथी के समान हृष्ट पुष्ट बैल उत्पन्न करने वाली एक सहस्त्र गौएँ देता हूँ। याज्ञवल्क्य ने कहा, मेरे पिता का विचार था कि शिष्य को उपदेश के द्वारा कृतार्थ किए बिना उसका धन नहीं ले जाना चाहिए। द्वितीय ब्राह्मण, याज्ञवल्क्य का जनक को उपदेश। विदेहराज जनक ने कूर्च नामक एक विशेष प्रकार के आसन से उठकर याज्ञवल्क्य के समीप जाकर कहा, याज्ञवल्क्य जी, आपको नमस्कार है, मुझे उपदेश कीजिए। उस याज्ञवल्क्य ने कहा, राजन, जिस प्रकार लंबे मार्ग को जाने वाला पुरुष सम्यक प्रकार से रथ या नौका का आश्रय ले, उसी प्रकार तुम इन उपनिषदों, उपासनाओं से युक्त प्राण आदि ब्रह्मों की उपासना कर समाहित चित्त हो गए हो। इस प्रकार तुम पूज्य, श्रीमान, अधित वेद और उक्तोपनिषदक, जिसे आचार्य ने उपनिषद का उपदेश कर दिया है, ऐसे हो गए हो। इतना होने पर भी बताओ, तुम इस शरीर से छूटकर कहाँ जाओगे? जनक, भगवान, मैं कहाँ जाऊँगा, सो मुझे मालूम नहीं है। याज्ञवल्क्य, अब मैं तुम्हें यही बतलाऊँगा, जहाँ तुम जाओगे। जनक, भगवान, मुझे बतलावें। यह जो दक्षिण नेत्र में पुरुष है, इंद्र नाम वाला है, उसी इस पुरुष को इंद्र होते हुए भी परोक्ष रूप से इंद्र कहते हैं, क्योंकि देवगण मानो परोक्ष प्रिय हैं, प्रत्यक्ष से द्वेष करने वाले हैं। और यह जो बाएँ नेत्र में पुरुष रूप है, वह इस इंद्र की पत्नी विराट अन्न है। उन दोनों का यह मिलन का स्थान है, जो कि यह हृदय अंतर्गत आकाश है। उन दोनों का यह अन्न है, जो कि हृदय अंतर्गत लाल पिंड है। उन दोनों का यह प्रावरण है, जो कि यह हृदय अंतर्गत जाल सा है। उन दोनों का यह मार्ग संचार करने का द्वार है, जो कि यह हृदय से ऊपर की ओर नाड़ी जाती है।
जिस प्रकार सहस्त्र भागों में विभक्त हुआ केश होता है, वैसे ही ये हिता नाम की नाड़ियाँ हृदय के भीतर स्थित हैं। इन्हीं के द्वारा जाता हुआ यह अन्न शरीर में जाता है। इसी से इस स्थूल शरीर अभिमानी वैश्वानर से यह सूक्ष्म देह अभिमानी तेजस सूक्ष्मतर आहार ग्रहण करने वाला ही होता है। उस विद्वान के पूर्व दिशा पूर्व प्राण है, दक्षिण दिशा दक्षिण प्राण है, पश्चिम दिशा पश्चिम प्राण है, उत्तर दिशा उत्तर प्राण है, ऊपर की दिशा ऊपर के प्राण है, नीचे की दिशा नीचे के प्राण हैं और संपूर्ण दिशाएँ संपूर्ण प्राण हैं। वह यह नेति नेति रूप से वर्णन किया हुआ आत्मा अग्रही है, वह ग्रहण नहीं किया जा सकता। वह अशीर्य है, नष्ट नहीं होता। असंग है, उसका संग नहीं होता। वह अबद्ध है, व्यथित नहीं होता और क्षीण नहीं होता। हे जनक, तू निश्चय अभय को प्राप्त हो गया है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। उस विदेह राज जनक ने कहा, भगवान याज्ञवल्क्य, जिन आपने मुझे अभय ब्रह्म का ज्ञान कराया है, उन आपको अभय प्राप्त हो, आपको नमस्कार है। ये विदेह देश और यह मैं आपके अधीन हूँ। तृतीय ब्राह्मण। याज्ञवल्क्य के द्वारा आत्मा के स्वरूप का कथन। विदेहराज जनक के पास याज्ञवल्क्य गए। उनका विचार था, मैं कुछ उपदेश नहीं करूँगा। किंतु पहले कभी विदेहराज जनक और याज्ञवल्क्य ने अग्निहोत्र के विषय में परस्पर संवाद किया था। उस समय याज्ञवल्क्य ने उसे वर दिया था और उसने इच्छानुसार प्रश्न करना ही मांगा था। यह वर याज्ञवल्क्य ने उसे दे दिया था। अतः उनसे पहले राजा ने ही प्रश्न किया, याज्ञवल्क्य जी, वह पुरुष किस ज्योति वाला है? हे सम्राट, यह आदित्य रूप ज्योति वाला है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। यह आदित्य रूप ज्योति से ही बैठता, सब ओर जाता, कर्म करता और लौट आता है। जनक, याज्ञवल्क्य, यह बात ऐसी ही है। जनक, याज्ञवल्क्य जी, आदित्य के अस्त हो जाने पर यह पुरुष किस ज्योति वाला होता है? याज्ञवल्क्य, उस समय चंद्रमा ही इसकी ज्योति होती है। चंद्रमा रूप ज्योति के द्वारा ही यह बैठता, इधर उधर जाता, कर्म करता और लौट आता है।
जनक, याज्ञवल्क्य, यह बात ऐसी ही है। याज्ञवल्क्य जी, आदित्य के अस्त हो जाने पर तथा चंद्रमा के अस्त हो जाने पर यह पुरुष किस ज्योति वाला होता है? अग्नि ही इसकी ज्योति होती है। यह अग्नि रूप ज्योति के द्वारा ही बैठता इधर उधर जाता, कर्म करता और लौट आता है। याज्ञवल्क्य, यह बात ऐसी ही है। याज्ञवल्क्य जी, आदित्य के अस्त होने पर, चंद्रमा के अस्त होने पर और अग्नि के शांत होने पर यह पुरुष किस ज्योति वाला होता है? वाक ही इसकी ज्योति होती है। यह वाक रूप ज्योति के द्वारा ही बैठता इधर उधर जाता, कर्म करता और लौट आता है। इसी से हे सम्राट, जहाँ अपना हाथ भी नहीं जाना जाता, वहाँ ज्यों ही वाणी का उच्चारण किया जाता है कि पास चला जाता है। याज्ञवल्क्य, यह बात ऐसी ही है। याज्ञवल्क्य जी, आदित्य के अस्त होने पर, चंद्रमा के अस्त होने पर, अग्नि के शांत होने पर और वाक के भी शांत होने पर यह पुरुष किस ज्योति वाला रहता है? आत्मा ही इसका ज्योति होता है। यह आत्म ज्योति के द्वारा ही बैठता इधर उधर जाता, कर्म करता और फिर लौट आता है। जनक, आत्मा कौन है? याज्ञवल्क्य, यह जो प्राणों में बुद्धि वृत्तियों के भीतर रहने वाला विज्ञानमय ज्योति स्वरूप पुरुष है, वह समान बुद्धि वृत्तियों के सदृश हुआ इस लोक और परलोक दोनों में संचार करता है। वह बुद्धि वृत्ति के अनुसार मानव चिंतन करता है और प्राण वृत्ति के अनुरूप होकर मानव चेष्टा करता है। वही स्वप्न होकर इस लोक देह इंद्रिय संघात का अतिक्रमण करता है और शरीर तथा इंद्रिय रूप मृत्यु के रूपों का भी अतिक्रमण करता है। वह यह पुरुष जन्म लेते समय शरीर को आत्मभाव से प्राप्त होता हुआ पापों से, देह और इंद्रियों से संलिष्ट हो जाता है तथा मरते समय, उत्क्रमण करते समय पापों को त्याग देता है। उस इस पुरुष के दो ही स्थान हैं, यह लोक परलोक संबंधी स्थान और तीसरा स्वप्न स्थान संधि स्थान है। उस संधि स्थान में स्थित रहकर यह इस लोक रूप स्थान और परलोक स्थान इन दोनों को देखता है। यह पुरुष परलोक स्थान के लिए जैसे साधन से संपन्न होता है, उस साधन का आश्रय लेकर यह पाप पाप का फलरूप दुख और आनंद दोनों को ही देखता है।
जिस समय यह सोता है, उस समय इस सर्वावान लोक की मात्रा एक देश को लेकर स्वयं इस स्थूल शरीर को अचेत करके तथा स्वयं ही अपने वासनामयी देह को रचकर अपने प्रकाश से अर्थात अपने ज्योति स्वरूप से शयन करता है। इस स्वप्न अवस्था में यह पुरुष स्वयं ज्योति स्वरूप होता है। उस अवस्था में न रथ है, न रथ में जोते जाने वाले अश्व आदि हैं और न मार्ग ही है। परंतु यह रथ रथ में जोते जाने वाले अश्व आदि और रथ के मार्गों की रचना कर लेता है। उस अवस्था में आनंद, मोद और प्रमोद भी नहीं है, किंतु यह आनंद, मोद और प्रमोद की रचना कर लेता है। वहाँ छोटे छोटे कुंड, सरोवर और नदियाँ नहीं हैं। यह कुंड, सरोवर और नदियों की रचना कर लेता है, वही उनका करता है। इस विषय में ये श्लोक हैं। आत्मा स्वप्न के द्वारा शरीर को निश्चेष्ट करके स्वयं न सोता हुआ सोए हुए समस्त पदार्थों को प्रकाशित करता है। वह शुद्ध इंद्रिय मात्रा रूप को लेकर पुनः जागृत स्थान में आता है। ज्योति स्वरूप पुरुष अकेला ही दोनों स्थानों में जाने वाला है। इस निकृष्ट शरीर की प्राण से रक्षा करता हुआ वह अमृत धर्मा शरीर से बाहर विचरता है। वह अकेला विचरने वाला ज्योति स्वरूप अमृत पुरुष जहाँ वासना होती है, वहीं चला जाता है। वह देव स्वप्न अवस्था में ऊंच नीच भावों को प्राप्त होता हुआ बहुत से रूप बना लेता है। इसी प्रकार वह स्त्रियों के साथ आनंद मानता हुआ, मित्रों के साथ हंसता हुआ तथा व्याघ्र आदि भय देखता हुआ सा रहता है। सब लोग उसके आराम, क्रीड़ा की सामग्री को ही देखते हैं, उसे कोई नहीं देखता। उस सोए हुए आत्मा को सहसा न जगावें, ऐसा वैद्य लोग कहते हैं। जिस इंद्रिय प्रदेश में यह सोया होता है, उसमें प्राप्त न होने से इसका शरीर दुष्चिकित्स्य हो जाता है। इसी से अवश्य ही कोई कोई ऐसा कहते हैं कि यह स्वप्न स्थान इसका जागृत देश ही है, क्योंकि जिन पदार्थों को यह जागने पर देखता है, उन्हीं को सोया हुआ भी देखता है। किंतु यह ठीक नहीं है, क्योंकि इस अवस्था में यह पुरुष स्वयं ज्योति होता है। जनक, वह मैं जनक श्रीमान को सहस्त्र मुद्रा देता हूँ। अब आगे मुझे मोक्ष के लिए उपदेश कीजिए।
याज्ञवल्क्य, वह यह आत्मा इस स्वप्न अवस्था में रमण और विहार करके तथा पुण्य और पाप को देखकर ही फिर जिस प्रकार आया था और जहाँ से आया था, उस जागृत स्थान को ही लौट जाता है। वह वहाँ जो कुछ देखता है, उससे अश्लिष्ट रहता है, क्योंकि यह पुरुष असंग है। जनक, याज्ञवल्क्य, यह बात ऐसी ही है। मैं श्रीमान को सहस्त्र मुद्रा भेंट करता हूँ। इससे आगे आप मोक्ष के लिए ही उपदेश कीजिए। याज्ञवल्क्य, वह यह पुरुष इस जागृत अवस्था में रमण और विहार करके तथा पुण्य और पाप को देखकर फिर जिस प्रकार आया था, उसी मार्ग से यथास्थान स्वप्न स्थान को ही लौट जाता है। जिस प्रकार कोई बड़ा भारी मत्स्य नदी के पूर्व और अपर दोनों तीरों पर क्रमशः विचरण करता है, उसी प्रकार यह पुरुष स्वप्न स्थान और जागृत स्थान इन दोनों ही स्थानों में क्रमशः विचरण करता है। जिस प्रकार इस आकाश में शेन अर्थात बांज अथवा सुपर्ण तेज उड़ने वाला बांज सब ओर उड़कर थक जाने पर पंखों को फैलाकर घोंसले की ही ओर उड़ता है, उसी प्रकार यह पुरुष इस स्थान की ओर दौड़ता है जहाँ सोने पर यह किसी भोग की इच्छा नहीं करता और न कोई स्वप्न ही देखता है। उसकी वे ये हिता नाम की नाड़ियाँ जो सहस्त्र भागों में विभक्त केस के सदृश सूक्ष्मता से रहती हैं, शुक्ल, नील, पीत, हरित और लाल रंग के रस से पूर्ण हैं। सो जहाँ इस पुरुष को मानो शत्रु मारते, मानो अपने वश में करते, और जहाँ मानो इसे हाथी खदेड़ता है अथवा जहाँ यह मानो गड्ढे में गिरता है, इस प्रकार जो भी जागृत अवस्था के भय देखता है उसी को इस स्वप्न अवस्था में अविद्या से मानता जानता है। और जहाँ यह देवता के समान, राजा के समान अथवा मैं ही यह सब हूँ ऐसा मानता है, वह इसका परम धाम है। वह इसका काम रहित, पाप रहित और अभय रूप है। व्यवहार में जिस प्रकार अपनी प्रिया भार्या को आलिंगन करने वाले पुरुष को न कुछ बाहर का ज्ञान रहता है और न भीतर का, इसी प्रकार यह पुरुष प्रज्ञात्मा से आलिंगित होने पर न कुछ बाहर का विषय जानता है और न भीतर का।
यह इसका आप्त काम आत्मकाम, अकाम और शोकशून्य रूप है। इस सुषुप्त अवस्था में पिता अपिता हो जाता है, माता अमाता हो जाती है, लोक अलोक हो जाते हैं, देव अदेव हो जाते हैं और वेद अवेद हो जाते हैं। यहाँ चोर अचोर हो जाता है, भ्रूण हत्या करने वाला अब भ्रूणा हो जाता है तथा चांडाल अचांडाल, पौलकस अपौलकस, श्रमण अश्रमण और तापस अतापस हो जाते हैं। उस समय यह पुरुष पुण्य से असंबद्ध और पाप से भी असंबद्ध हो जाता है और हृदय के संपूर्ण शोकों को पार कर जाता है। वह जो नहीं देखता, सो देखता हुआ ही नहीं देखता। दृष्टा की दृष्टि का कभी लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस समय उससे भिन्न कोई दूसरी वस्तु है ही नहीं जिसे देखे। वह जो नहीं सूंघता, सो सूंघता हुआ भी नहीं सूंघता। सूंघने वाले की गंध ग्रहण शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न कोई दूसरी वस्तु है ही नहीं जिसे वह सूंघे। वह तो रसास्वाद नहीं करता, सो रसास्वाद करता हुआ ही नहीं करता। रसास्वाद करने वाले की रस ग्रहण शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न कोई दूसरा पदार्थ है ही नहीं जिसका रस ग्रहण करे। वह जो नहीं बोलता, सो बोलता हुआ ही नहीं बोलता। वक्ता की वचन शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न दूसरा कुछ है ही नहीं जिसके विषय में वह बोले। वह जो नहीं सुनता, सो सुनता हुआ ही नहीं सुनता। श्रोता की श्रवण शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न दूसरी कोई वस्तु है ही नहीं जिसके विषय में वह सुने। वह जो मनन नहीं करता, सो मनन करता हुआ ही मनन नहीं करता। मनन करने की मनन शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न कोई दूसरी वस्तु है ही नहीं जिसके विषय में वह मनन करे। वह जो स्पर्श नहीं करता, सो स्पर्श करता हुआ ही स्पर्श नहीं करता। स्पर्श करने की स्पर्श शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न कोई दूसरा पदार्थ है ही नहीं जिसे वह स्पर्श करे।
वह जो नहीं जानता, सो नहीं जानता हुआ ही नहीं जानता। विज्ञाता की विज्ञाति, विज्ञान शक्ति का सर्वथा लोप नहीं होता, क्योंकि वह अविनाशी है। उस अवस्था में उससे भिन्न कोई दूसरा पदार्थ ही नहीं होता, जिसे वह विशेष रूप से जाने। जहाँ जागृत या स्वप्न अवस्था में आत्मा से भिन्न अन्य सा होता है, वहाँ अन्य अन्य को देख सकता है, अन्य अन्य को सूंघ सकता है, अन्य अन्य को चख सकता है, अन्य अन्य को बोल सकता है, अन्य अन्य को सुन सकता है, अन्य अन्य का मनन कर सकता है, अन्य अन्य का स्पर्श कर सकता है, अन्य अन्य को जान सकता है। परंतु जैसे जल में वैसे ही सुषुप्ति में एक अद्वैत दृष्टा है। हे सम्राट, यह ब्रह्मलोक है। ऐसा याज्ञवल्क्य ने जनक को उपदेश किया। यह इस पुरुष की परम गति है, यह इसकी परम संपत्ति है, यह इसका परम लोक है, यह इसका परमानंद है। इस आनंद की मात्रा के आश्रित ही अन्य प्राणी जीवन धारण करते हैं। वह जो मनुष्यों में सब अंगों से पूर्ण समृद्ध, दूसरों का अधिपति और मनुष्य संबंधी संपूर्ण भोग सामग्रियों द्वारा सबसे अधिक संपन्न होता है, वह मनुष्यों का परम आनंद है। अब जो मनुष्यों के सौ आनंद हैं, वह पितृलोक को जीतने वाले पितृगण का एक आनंद है। और जो पितृलोक को जीतने वाले पितरों के सौ आनंद हैं, वह गंधर्व लोक का एक आनंद है। तथा जो गंधर्व लोक के सौ आनंद हैं, वह कर्म देवों का, जो कि कर्म के द्वारा देवत्व को प्राप्त होते हैं, एक आनंद है। जो कर्म देवों के सौ आनंद हैं, वह आजान जन्म सिद्ध देवों का एक आनंद है। और जो निष्पाप, निष्काम श्रोत्रिय हैं, उसका भी वह आनंद है। जो आजान देवों के सौ आनंद हैं, वह प्रजापति लोक का एक आनंद है। और जो निष्पाप, निष्काम श्रोत्रिय हैं, उसका भी वह आनंद है। जो प्रजापति लोक के सौ आनंद हैं, वह ब्रह्मलोक का एक आनंद है। और जो निष्पाप, निष्काम श्रोत्रिय हैं, उसका भी वह आनंद है। तथा यही परम आनंद है। हे सम्राट, यह ब्रह्मलोक है, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। जनक बोले, मैं श्रीमान को सहस्त्र गौएँ देता हूँ। अब आगे भी आप मोक्ष के लिए ही उपदेश करें। यह सुनकर याज्ञवल्क्य जी डर गए कि इस बुद्धिमान राजा ने तो मुझे संपूर्ण प्रश्नों के निर्णय पर्यंत उत्तर देने को बाँध लिया।
वह यह पुरुष इस स्वप्न प्रांत में रमण और विहार करके तथा पुण्य और पाप को देखकर ही पुनः गए हुए मार्ग से ही यथास्थान जागृत अवस्था को ही लौट आता है। लोक में जिस प्रकार बहुत अधिक बोझ लादा हुआ छकड़ा शब्द करता हुआ चलता है, उसी प्रकार यह देही आत्मा प्रज्ञात्मा से अधिष्ठित हो मरण काल में शब्द करता हुआ जाता है, जबकि यह ऊपर के श्वास छोड़ने वाला हो जाता है। वह यह देह जिस समय कृशता को प्राप्त होता है, वृद्धावस्था या ज्वर आदि रोग के कारण कृश हो जाता है। उस समय जैसे आम, गूलर अथवा पिप्पल फल डंठल से छूट जाता है, वैसे ही यह पुरुष इन अंगों से छूटकर फिर जिस मार्ग से आया था, उसी से प्रत्येक योनि में प्राण की विशेष अभिव्यक्ति के लिए चला जाता है। अतः जिस प्रकार आते हुए राजा की उग्रकर्मा एवं पापकर्म में नियुक्त सूत और गाँव के नेता लोग अन्न, पान और निवास स्थान तैयार रखकर ये आए ये आए, इस प्रकार कहते हुए प्रतीक्षा करते हैं। उसी प्रकार इस कर्म फल वेत्ता की संपूर्ण भूत, यह ब्रह्म आता है, यह आता है, इस प्रकार कहते हुए प्रतीक्षा करते हैं। जिस प्रकार जाने के लिए तैयार हुए राजा के अभिमुख होकर उग्र कर्मा और पाप कर्म में नियुक्त सूत एवं गाँव के नेता लोग जाते हैं, उसी प्रकार जब यह ऊपर के श्वास लेने लगता है तो अंत काल में सारे प्राण इस आत्मा के अभिमुख होकर इसके साथ जाते हैं। चतुर्थ ब्राह्मण, कामना नाश से ब्रह्म प्राप्ति। वह यह आत्मा जिस समय दुर्बलता को प्राप्त हो मानो सम्मोहित हो जाता है, तब ये वाग आदि प्राण इसके प्रति अभिमुखता से आते हैं। वह इन प्राणों की तेजो मात्रा को सम्यक प्रकार से ग्रहण करके हृदय में ही अनुक्रांत अभिव्यक्त ज्ञानवान होता है। जिस समय यह चाक्षुष पुरुष सब ओर से व्यावृत्त होता है, उस समय मुमूर्षु रूप ज्ञानहीन हो जाता है। चक्षु इंद्रिय लिंगात्मा से एक रूप हो जाती है तो लोग नहीं देखता, ऐसा कहते हैं। घ्राण इंद्रिय एक रूप हो जाती है तो नहीं सूंघता, ऐसा कहते हैं। रसना इंद्रिय एक रूप हो जाती है तो नहीं चखता, ऐसा कहते हैं। वाग इंद्रिय एक रूप हो जाती है तो नहीं बोलता, ऐसा कहते हैं। श्रोत इंद्रिय एक रूप हो जाती है तो नहीं सुनता, ऐसा कहते हैं। मन एक रूप हो जाता है तो मनन नहीं करता, ऐसा कहते हैं।
त्वक इंद्रिय एक रूप हो जाती है तो स्पर्श नहीं करता, ऐसा कहते हैं। और यदि बुद्धि लिंगात्मा से एक रूप हो जाती है तो नहीं जानता, ऐसा कहते हैं। वह इस हृदय का अग्र बाहर जाने का मार्ग अत्यंत प्रकाशित होने लगता है। उसी से यह आत्मा नेत्र से, मूर्धा से अथवा शरीर के किसी अन्य भाग से बाहर निकलता है। उसके उत्क्रमण करने पर उसके साथ ही प्राण उत्क्रमण करता है। प्राण के उत्क्रमण करने पर संपूर्ण प्राण इंद्रिय वर्ग उत्क्रमण करते हैं। उस समय यह आत्मा विशेष विज्ञानवान होता है और विज्ञानयुक्त प्रदेश को ही जाता है। उस समय उसके साथ साथ ज्ञान, कर्म और पूर्व प्रज्ञा, अनुभूत विषयों की वासना भी जाते हैं। वह दृष्टांत है। जिस प्रकार जोंक एक तृण के अंत में पहुंचकर दूसरे तृणरूप आश्रय को पकड़कर अपने को सकोड़ लेती है, उसी प्रकार यह आत्मा इस शरीर को मारकर अविद्या, अचेतन अवस्था को प्राप्त कराकर दूसरे आधार का आश्रय ले अपना उपसंहार कर लेता है। उसमें दृष्टांत, जिस समय सुनार सुवर्ण का भाग लेकर दूसरे नवीन और कल्याणतर अधिक सुंदर रूप की रचना करता है, उसी प्रकार यह आत्मा इस शरीर को नष्ट कर अचेतन अवस्था को प्राप्त करके दूसरे पितर, गंधर्व, देव, प्रजापति, ब्रह्मा अथवा अन्य भूतों के नवीन और सुंदर रूप की रचना करता है। वह यह आत्मा ब्रह्म है। वह विज्ञानमय, मनोमय, प्राणमय, चक्षुर्मय, श्रोतमय, पृथ्वीमय, जलमय, वायुमय, आकाशमय, तेजोमय, अतेजोमय, काममय, अकाममय, क्रोधमय, अक्रोधमय, धर्ममय, अधर्ममय और सर्वमय है। जो कुछ इदम्य अर्थात प्रत्यक्ष और अदोम्य अर्थात परोक्ष है, वह वही है। वह जैसा करने वाला और जैसे आचरण वाला होता है, वैसा ही हो जाता है। शुभ कर्म करने वाला शुभ होता है और पाप कर्मा पापी होता है। पुरुष पुण्य कर्म से पुण्यात्मा होता है और पाप कर्म से पापी होता है। कोई कोई कहते हैं कि यह पुरुष काममय ही है। वह जैसी कामना वाला होता है, वैसा ही संकल्प करता है। जैसा संकल्प वाला होता है, वैसा ही कर्म करता है। और जैसा कर्म करता है, वैसा ही फल प्राप्त करता है।
उस विषय में यह मंत्र है। इसका लिंग अर्थात मन जिसमें अत्यंत आसक्त होता है, उसी फल को यह सम अभिलाष होकर कर्म के सहित प्राप्त करता है। इस लोक में यह जो कुछ करता है, उस कर्म का फल प्राप्त कर उस लोक से कर्म करने के लिए पुनः इस लोक में आ जाता है। अवश्य ही कामना करने वाला पुरुष ही ऐसा करता है। अब जो कामना न करने वाला पुरुष है, उसके विषय में कहते हैं, जो अकाम, निष्काम, आप्तकाम और आत्मकाम होता है, उसके प्राणों का उत्क्रमण नहीं होता। वह ब्रह्म ही रहकर ब्रह्म को प्राप्त होता है। उसी अर्थ में यह मंत्र है, जिस समय इसके हृदय में आश्रित संपूर्ण कामनाओं का नाश हो जाता है, उस समय यह मरण धर्मा अमृत हो जाता है और यहीं इसी शरीर में उसे ब्रह्म की प्राप्ति हो जाती है। इसमें दृष्टांत, जिस प्रकार सर्प की कैंचुली बाम्बी के ऊपर मृत और सर्प द्वारा परित्याग की हुई पड़ी रहती है, उसी प्रकार यह शरीर पड़ा रहता है और यह अशरीर अमृत प्राण तो ब्रह्म ही है, तेज ही है। तब विदेह राज जनक ने कहा, यह मैं जनक श्रीमान को सहस्त्र गौएँ देता हूँ। उस विषय में ये मंत्र हैं। यह ज्ञान मार्ग सूक्ष्म, विस्तीर्ण और पुरातन है। वह मुझे स्पर्श किए हुए है और मैंने ही उसका फल साधन ज्ञान प्राप्त किया है। धीर ब्रह्मवेत्ता पुरुष इस लोक में जीते जी ही मुक्त होकर शरीर त्याग के बाद उसी मार्ग से स्वर्गलोक अर्थात मोक्ष को प्राप्त होते हैं। उस मार्ग के विषय में मतभेद हैं। कोई उसमें शुक्ल और कोई नीलवर्ण बतलाते हैं तथा कोई पिंगल वर्ण, कोई हरित और कोई लाल कहते हैं। किंतु यह मार्ग साक्षात ब्रह्म द्वारा अनुभूत है। इस मार्ग से पुण्य करने वाला परमात्म तेज स्वरूप ब्रह्मवेत्ता ही जाता है। जो भोगासक्त मनुष्य अविद्या भोगों के साधन रूप कर्म की उपासना करते हैं, वे अज्ञान स्वरूप घोर अंधकार में प्रवेश करते हैं। और जो मिथ्या ज्ञानी विद्या कर्तव्य कर्म का त्याग करके केवल ज्ञान के अभिमान में रत हैं, वे उससे भी अधिकतर अंधकार में प्रवेश करते हैं। वे अनंद, असुख नाम के निकृष्ट योनि और नरक रूप लोक अज्ञान और दुख क्लेश रूप महान अंधकार से आच्छादित हैं।
वे अविद्वान और अज्ञानी लोग मरकर उन्हीं को प्राप्त होते हैं। यदि पुरुष आत्मा को मैं यह हूँ, इस प्रकार विशेष रूप से जान जाए तो फिर क्या इच्छा करता हुआ और किस कामना से शरीर के पीछे संतप्त हो? जिस पुरुष को इस अनेकों अनर्थों से पूर्ण और विवेक विज्ञान के विरोधी विषम शरीर में प्रविष्ट हुआ आत्मा प्राप्त और ज्ञात हो गया है, वही कृत कृत्य है। वही सब शुभों का करता है। उसी का लोक मोक्षधाम है और स्वयं वही लोक मोक्ष रूप भी है। हम इस शरीर में रहते हुए ही यदि उसे जान लेते हैं तो कृतार्थ हो गए। यदि उसे नहीं जाना जाए तो बड़ी हानि है। जो उसे जान लेते हैं वे अमृत हो जाते हैं, किंतु दूसरे लोग तो दुख को ही प्राप्त होते हैं। जब भूत और भविष्य के स्वामी इस प्रकाशमान अथवा कर्मफल दाता आत्मा को मनुष्य साक्षात जान लेता है तो यह उससे अपनी रक्षा करने की इच्छा नहीं करता। जिसके नीचे संवत्सर चक्र, अहोरात्र आदि अवयवों के सहित चक्कर लगाता रहता है, उस आदित्य आदि ज्योतियों के ज्योति स्वरूप अमृत की देवगण आयु इस प्रकार उपासना करते हैं, जिसमें पाँच पंचजन और अव्याकृत संजक आकाश भी प्रतिष्ठित है। उस आत्मा को ही मैं अमृत ब्रह्म मानता हूँ। उस ब्रह्म को जानने वाला मैं अमृत ही हूँ। जो उसे प्राण का प्राण, चक्षु का चक्षु, श्रोत का श्रोत तथा मन का मन जानते हैं, वे उस सनातन और मुख्य ब्रह्म को जानते हैं। ब्रह्म को आचार्य उपदेश पूर्वक मन से ही देखना चाहिए। इसमें नानत्व कुछ भी नहीं है। जो इसमें नाना के समान देखता है, वह मृत्यु से मृत्यु को प्राप्त होता है। उस ब्रह्म को आचार्य उपदेश के अनंतर एक प्रकार से ही देखना चाहिए। यह ब्रह्म अप्रमेय, ध्रुव, निर्मल, आकाश से भी सूक्ष्म, अजन्मा, आत्मा, महान और अविनाशी है। बुद्धिमान ब्राह्मण को उसे ही जानकर उसी में प्रज्ञा करनी चाहिए। बहुत शब्दों का अनुध्यान निरंतर चिंतन न करे, वह तो वाणी का श्रम ही है। वह यह महान अजन्मा आत्मा जो कि यह प्राणों में विज्ञानमयी है, जो यह हृदय में आकाश है, उसमें शयन करता है।
वह सबको वश में रखने वाला, सबका शासन करने वाला और सबका अधिपति है। वह शुभ कर्म से बढ़ता नहीं और अशुभ कर्म से छोटा नहीं होता। यह सर्वेश्वर है। यह भूतों का अधिपति और भूतों का पालन करने वाला है। इन लोकों की मर्यादा भंग न हो, इस प्रयोजन से वह इनको धारण करने वाला सेतु है। उपनिषदों में जिसके स्वरूप का दिग्दर्शन कराया गया है, वह इस आत्मा को ब्राह्मण, वेदों के स्वाध्याय, यज्ञ, दान और निष्काम तप के द्वारा जानने की इच्छा करते हैं। इसी को जानकर मुनि होता है। इस आत्मलोक की ही इच्छा करते हुए त्यागी पुरुष सब कुछ त्याग कर चले जाते हैं, संन्यासी हो जाते हैं। इस सन्यास में कारण यह है, पूर्ववर्ती विद्वान संतान तथा सकाम कर्म आदि की इच्छा नहीं करते थे। वे सोचते थे, हमें संतान से क्या लेना है, जिन हमको की यह आत्मलोक अभीष्ट है। अतः वे पुत्रेषणा, वित्तेषणा और लोकेषणा से व्युत्थान कर फिर भिक्षाचर्या करते थे। जो भी पुत्रेषणा है, वही वित्तेषणा है, और जो वित्तेषणा है, वही लोकेषणा है। ये दोनों ऐषणाएँ ही हैं। वह यह नेति नेति, इस प्रकार निर्देश किया गया आत्मा अग्रही है, वह ग्रहण नहीं किया जाता। अशीर्य है, उसका नाश नहीं होता। वह असंग है, कहीं आसक्त नहीं होता, बधा नहीं है, इसलिए व्यथित नहीं होता, तथा उसका क्षय नहीं होता। इस आत्मज्ञ को ये दोनों पाप पुण्य संबंधी शोक हर्ष प्राप्त नहीं होते। अतः इस निमित्त से मैंने पाप किया है, ऐसा पश्चाताप, और इस निमित्त से मैंने पुण्य किया है, ऐसा हर्ष, इन दोनों को ही वह पार कर जाता है। इसे किया हुआ और न किया हुआ नित्य कर्म ताप नहीं देता। यही बात ऋचा द्वारा कही गई है। यह ब्रह्मवेत्ता की नित्य महिमा है, जो कर्म से न तो बढ़ती है और न घटती ही है। उस महिमा के ही स्वरूप को जानने वाला होना चाहिए। उसे जानकर पाप कर्म से लिप्त नहीं होता। अतः इस प्रकार जानने वाला शांत, दांत, उपरत, तितिक्षु और समाहित होकर आत्मा में ही आत्मा को देखता है, सभी को आत्मा देखता है। उसे पुण्य पाप रूप पाप की प्राप्ति नहीं होती। यह संपूर्ण पापों को पार कर जाता है। इसे पाप ताप नहीं पहुंचाता। यह सारे पापों को संतप्त करता है। यह पाप रहित, निष्काम, निःसंशयी ब्राह्मण हो जाता है।
सम्राट, यह ब्रह्मलोक है, तुम इसे पहुँचा दिए गए हो, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। तब जनक ने कहा, यह मैं श्रीमान को विदेह देश देता हूँ, साथ ही आपकी सेवा करने के लिए अपने आप को भी समर्पण करता हूँ। वह यह महान अजन्मा आत्मा अन्न भक्षण करने वाला और कर्मफल देने वाला है। जो ऐसा जानता है, उसे संपूर्ण कर्मों का फल प्राप्त होता है। वही यह महान अजन्मा आत्मा अजर, अमर, अमृत एवं अभय ब्रह्म है। अभय ही ब्रह्म है। जो ऐसा जानता है, वह अभय ब्रह्म ही हो जाता है। पंचम ब्राह्मण, याज्ञवल्क्य मैत्रेयी संवाद। यह प्रसिद्ध है कि याज्ञवल्क्य की मैत्रेयी और कात्यायनी ये दो पत्नियाँ थीं। उनमें मैत्रेयी ब्रह्मवादिनी थी और कात्यायनी साधारण स्त्रियों की सी बुद्धि वाली ही थी। तब याज्ञवल्क्य ने दूसरे प्रकार की चर्या का आरंभ करने की इच्छा से कहा, अरे मैत्रेयी, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा, मैं इस स्थान गृहस्थ आश्रम से अन्यत्र सब कुछ त्याग कर जाने वाला हूँ, अर्थात मेरा संन्यास लेने का विचार है, इसलिए मैं तेरी अनुमति लेता हूँ और चाहता हूँ इस कात्यायनी के साथ तेरा बंटवारा कर दूँ। उस मैत्रेयी ने कहा, भगवान, यदि यह धन से संपन्न सारी पृथ्वी मेरी हो जाए तो क्या मैं उससे अमर हो सकती हूँ अथवा नहीं? याज्ञवल्क्य ने कहा, नहीं, भोग सामग्रियों से संपन्न मनुष्यों का जैसा जीवन होता है वैसा ही तेरा भी जीवन हो जाएगा। धन से अमृतत्व की तो आशा है ही नहीं। उस मैत्रेयी ने कहा, जिससे मैं अमर नहीं हो सकती उसे लेकर मैं क्या करूँगी? श्रीमान, जो कुछ अमृतत्व का साधन जानते हो वही मुझे बतलावें। उन याज्ञवल्क्य जी ने कहा, निश्चय ही तू पहले भी मेरी प्रिया रही है और इस समय भी तूने मेरे प्रिय को बढ़ाया है। अतः देवी, मैं प्रसन्नतापूर्वक तेरे प्रति इस अमृतत्व के साधन की व्याख्या करूँगा। तू मेरे व्याख्या किए हुए विषय का चिंतन करना। उन्होंने कहा, अरे मैत्रेयी, यह निश्चय है कि पति के प्रयोजन के लिए पति प्रिय नहीं होता, अपने ही प्रयोजन के लिए पति प्रिय होता है।
स्त्री के प्रयोजन के लिए स्त्री प्रिया नहीं होती, अपने ही प्रयोजन के लिए स्त्री प्रिया होती है। पुत्रों के प्रयोजन के लिए पुत्र प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए पुत्र प्रिय होते हैं। धन के प्रयोजन के लिए धन प्रिय नहीं होता, अपने ही प्रयोजन के लिए धन प्रिय होता है। पशुओं के प्रयोजन के लिए पशु प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए पशु प्रिय होते हैं। ब्राह्मण के प्रयोजन के लिए ब्राह्मण प्रिय नहीं होता, अपने ही प्रयोजन के लिए ब्राह्मण प्रिय होता है। क्षत्रिय के प्रयोजन के लिए क्षत्रिय प्रिय नहीं होता, अपने ही प्रयोजन के लिए क्षत्रिय प्रिय होता है। लोकों के प्रयोजन के लिए लोक प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए लोक प्रिय होते हैं। देवों के प्रयोजन के लिए देव प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए देव प्रिय होते हैं। वेदों के प्रयोजन के लिए वेद प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए वेद प्रिय होते हैं। भूतों के प्रयोजन के लिए भूत प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए भूत प्रिय होते हैं। सबके प्रयोजन के लिए सब प्रिय नहीं होते, अपने ही प्रयोजन के लिए सब प्रिय होते हैं। अतः मैत्रेयी, आत्मा ही दर्शन करने योग्य, श्रवण करने योग्य, मननीय और निधिध्यासन, ध्यान करने योग्य है। अरे मैत्रेयी, निश्चय ही आत्मा का दर्शन, श्रवण, मनन और विज्ञान हो जाने पर इस सब का ज्ञान हो जाता है। ब्राह्मण जाति उसे परास्त कर देती है, जो ब्राह्मण जाति को आत्मा से भिन्न समझता है। क्षत्रिय जाति उसे समाप्त कर देती है, जो क्षत्रिय जाति को आत्मा से भिन्न जानता है। लोक उसे परास्त कर देते हैं, जो लोकों को आत्मा से भिन्न जानता है। देवता उसे परास्त कर देते हैं, जो देवताओं को आत्मा से भिन्न समझता है। वेद उसे परास्त कर देते हैं, जो वेदों को आत्मा से भिन्न जानता है। सब उसे परास्त कर देते हैं, जो सबको आत्मा से भिन्न जानता है। यह ब्राह्मण जाति, यह क्षत्रिय जाति, ये लोक, ये देव, ये वेद, ये भूत और ये सब जो कुछ भी हैं, यह सब आत्मा ही है। वह दृष्टांत ऐसा है, जिस पर लकड़ी आदि से आघात किया जाता है, उस दुंदुभी नक्कार्य के बाह्य शब्दों को जिस प्रकार कोई ग्रहण नहीं कर सकता, किंतु दुंदुभी या दुंदुभी के आघात को ग्रहण करने से उसका शब्द भी ग्रहित हो जाता है।
वह दूसरा दृष्टांत ऐसा है, जैसे मुँह से फूंके जाते हुए शंख के बाह्य शब्दों को ग्रहण करने में कोई समर्थ नहीं होता। किंतु शंख या शंख के बजाने को ग्रहण करने से उस शब्द का भी ग्रहण हो जाता है। वह तीसरा दृष्टांत ऐसा है, जैसे बजाई जाती हुई वीणा के बाह्य शब्दों को ग्रहण करने में कोई समर्थ नहीं होता, किंतु वीणा या वीणा के बजाने को ग्रहण करने से उस शब्द का भी ग्रहण हो जाता है। वह चौथा दृष्टांत ऐसा है, जिस प्रकार जिसका ईंधन गीला है, ऐसे आधान किए हुए अग्नि से पृथक धुएँ निकलते हैं। उसी प्रकार हे मैत्रेयी, ये जो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इतिहास, पुराण, विद्या, उपनिषद, श्लोक, ब्राह्मण मंत्र, सूत्र, वैदिक वस्तु संग्रह वाक्य, सूत्रों की व्याख्या, मंत्रों की व्याख्या, यज्ञ, हुत, हवन किया हुआ, आशित, खिलाया हुआ, पाथित, पिलाया हुआ, यह लोक, परलोक और संपूर्ण भूत हैं, सब इसी के निःश्वास हैं। वह पांचवा दृष्टांत ऐसा है, जिस प्रकार समस्त जलों का समुद्र एक अयन आश्रय स्थान है, इसी प्रकार समस्त स्पर्शों का त्वचा एक अयन है, इसी प्रकार समस्त गंधों का दोनों नासिकाएँ एक अयन हैं, इसी प्रकार समस्त रसों का जिह्वा एक अयन है, इसी प्रकार समस्त रूपों का चक्षु एक अयन है, इसी प्रकार समस्त शब्दों का स्रोत एक अयन है, इसी प्रकार समस्त संकल्पों का मन एक अयन है, इसी प्रकार समस्त विद्याओं का हृदय एक अयन है, इसी प्रकार समस्त कर्मों का दोनों हाथ एक अयन है, इसी प्रकार समस्त आनंदों का उपस्थ एक अयन है, इसी प्रकार समस्त विसर्गों का पायु एक अयन है, इसी प्रकार समस्त मार्गों का दोनों चरण एक अयन है, और इसी प्रकार समस्त वेदों का वाक एक अयन है। उसमें छठा दृष्टांत इस प्रकार है, जिस प्रकार नमक का डला भीतर और बाहर से रहित संपूर्ण रस घन ही है, हे मैत्रेयी, उसी प्रकार यह आत्मा अंतर्बाह्य भेद से शून्य संपूर्ण प्रज्ञान घन ही है। यह इन भूतों से विशेष रूप से उत्थित होकर उन्हीं के साथ नष्ट हो जाता है। इस प्रकार मर जाने पर इसकी संज्ञा नहीं रहती। हे मैत्रेयी, इस प्रकार मैं कहता हूं, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा।
वह मैत्रेयी बोली, यही श्रीमान ने मुझे मोह को प्राप्त करा दिया है। मैं इसे विशेष रूप से नहीं समझती। उन्होंने कहा, अरे मैत्रेयी, मैं मोह की बात नहीं कह रहा हूँ। अरे, यह आत्मा निश्चय ही अविनाशी और अनुच्छेद रूप धर्म वाला है। जहाँ अविद्या अवस्था में द्वैत सा होता है, वहीं अन्य अन्य को देखता है, अन्य अन्य को सूंघता है, अन्य अन्य का रसास्वादन करता है, अन्य अन्य का अभिवादन करता है, अन्य अन्य को सुनता है, अन्य अन्य का मनन करता है, अन्य अन्य का स्पर्श करता है और अन्य अन्य को विशेष रूप से जानता है। किंतु जहाँ इसके लिए सब आत्मा ही हो गया है, वहाँ किसके द्वारा किसे देखे, किसके द्वारा किसे सूंघे, किसके द्वारा किसका रसास्वादन करे, किसके द्वारा किसका अभिवादन करे, किसके द्वारा किसे सुने, किसके द्वारा किसका मनन करे, किसके द्वारा किसका स्पर्श करे और किसके द्वारा किसे जाने। जिसके द्वारा पुरुष इस सबको जानता है, उसे किस साधन से जाने। वह यह नेति नेति इस प्रकार निर्देश किया गया आत्मा अग्रही है, उसका ग्रहण नहीं किया जाता। अशीर्य है, उसका विनाश नहीं होता। असंग है, आसक्त नहीं होता। अबद्ध है, वह व्यथित और क्षीण नहीं होता। हे मैत्रेयी, विज्ञाता को किसके द्वारा जाने? इस प्रकार तुझे उपदेश कर दिया गया। अरे मैत्रेयी, निश्चय जान, इतना ही अमृतत्व है। ऐसा कहकर याज्ञवल्क्य जी संन्यासी हो गए।